डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को सारण जिला, बिहार की जीरादेई गांव में हुआ था। इनके पिता महादेव सहाय फारसी एवं संस्कृत के अच्छे जानकार थे। वे पहलवानी और घुड़सवारी के शौकीन थे। इन दोनों विषयों की शिक्षा उन्होंने अपने पुत्र राजेंद्र प्रसाद को दी। सबसे पहले उनका नामांकन छपरा के हाई स्कूल में हुआ और वहां वह आठवें दर्जे में रखे गए जो उस स्कूल के शिक्षा क्रम में सबसे नीचे का दर्जा था। वार्षिक परीक्षा में हुए प्रथम आए, स्कूल के प्राचार्य ने प्राप्तांक से प्रसन्न होकर दूरी प्रोन्नति दी। 1902 ई. में वे कलकत्ता विश्वविद्यालय की मैट्रिकुलेशन परीक्षा में प्रथम आए। उसके बाद आई ए बी ए और बी एल प्रेसिडेंसी कॉलेज से किया। 1981 में कलकत्ता के वकील दल में शामिल हुए। 1916 ई में जब पटना में एक अलग न्यायालय स्थापित हुआ तब वे वकालत करने के लिए पटना चले आए। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का राजनीतिक जीवन उत्कृष्ट रहा। वे संविधान सभा के प्रथम स्थायी अध्यक्ष हुए। स्वाधीनता के बाद 1950 में भारतीय गणतंत्र के प्रथम राष्ट्रपति हुए। कलकत्ता में वे जब छात्र थे तो उनके जीवन में एक महत्वपूर्ण घटना घटी, बंग भंग आंदोलन। इसकी प्रतिक्रिया में देश में व्यापक उत्तेजना छा गई। बिहार टाइम्स के संपादक महेश नारायण और सच्चिदानंद सिन्हा का सहारा पाकर राजेंद्र प्रसाद ने बिहार स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस की स्थापना की। राजेंद्र प्रसाद कलकत्ता में हिंदी विद्वानों की संगति में आए और उनके सक्रिय सहयोग से अखिल भारतीय हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना हुई। उनके लेखन की प्रक्रिया आजीवन चलती रही। 28 फरवरी उन्नीस सौ तिरासी में उनका निधन हो गया।